ओके, आज का टॉपिक है चित्रकला के षडंग, चित्रकला के 6 अंग। तो ये जो 6 अंग है वो चित्रकला के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, यानी कि अगर कोई आर्टिस्ट है, कोई चित्रकार है, अगर वो चित्रकारी करता है और उनको इन अंगों का ज्ञान नहीं तो वो अच्छे से अपनी चित्रकारी नहीं कर सकता, किसी पिक्चर को नहीं बना सकता है, वो चीज़ों में मतलब उसमें उभार नहीं ला सकता है, उसमें सुंदरता नहीं ला सकता है, ठीक है, उसमें ब्यूटी नहीं ला सकता है, अपनी चीज़ों को अट्रैक्टिव नहीं बना सकता है। तो कहने का मतलब ये है कि जो 6 अंग है वो चित्रकला के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और हर चित्रकार को, हर चित्रकार को जो भी चित्रकार बनना चाहता है तो उसको इन 6 अंगों का ज्ञान होना ही चाहिए। लेकिन ये जो षडंग है, जो 6 अंग है, ये आए कहाँ से, उसको भी आज हम लोग डिस्कस करेंगे। तो हम लोग पीछे चलते हैं। हम लोगों ने लास्ट वीडियो में काम सूत्र के बारे में लास्ट वीडियो में हम लोग काम सूत्र के बारे में पढ़ भी चुके हैं, लेकिन फिर भी हम लोग रिवाइज कर लेते हैं।
पढ़ा था।
तो काम सूत्र में 64 कलाएं दी हुई हैं, जिसको लिखा किसने था, वात्स्यायन ने लिखा था। काम सूत्र पुस्तक लिखी किसने है, तो वात्स्यायन ने लिखी, जिसमें 64 कलाएं दी हैं, जिसमें चौथे नंबर की कला कौन सी, आलेख्य है, ठीक है, कौन, कौन सी है, आलेख्य है। और इसी आलेख का टीका, इसी आलेख का टीका किसने किया था, यशोधर पंडित ने किया था। किस नाम से किया था, जय मंगला के नाम से किया था। तो क्वेश्चन आए जय मंगला किसने लिखी है, तो भी यशोधर पंडित। अगर कहें चित्र, अगर कहें चित्रकला के षडंग किसने लिखे, तब भी यशोधर पंडित ही आंसर होगा, ठीक, क्योंकि ये जो जय मंगला है षडंग नाम से भी फेमस है, ठीक है, ये जय मंगला है षडंग नाम से भी फेमस है, आपको ये भी ध्यान रखना है। तो जय मंगला यशोधर पंडित की है, जो कामसूत्र के तीसरे अध्याय की टीका है। इसमें 6 भेद बताए गए, आलेख के कितने भेद बताए गए, 6 भेद बताए गए हैं। लास्ट वीडियो में हम लोगों ने पढ़ा था, उसको आप देख सकते हैं। तो फिर अब हम लोग पढ़ेंगे भारतीय चित्रकला के षडंग यानी कि 6 अंग कौन कौन से, इसमें क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट है वो चीज़ें हम लोग डिस्कस करेंगे। देखिए इस पे एक श्लोक दिया हुआ है, यानी कामसूत्र में एक श्लोक है, रूप भेदा प्रमाणानि भाव लावण योजनम सादृश्य वर्णिका भंग इति चित्र षडंकम, ठीक है, ये क्या है, षडंकम, तो आप उसको ऐसे लिख लीजिए, ठीक है। तो रूप भेदा प्रमाणानि भाव लावण योजनम सादृश्य वर्णिका भंग इति चित्र षडंकम, ठीक। षडंग का संबंध चित्रकला से है। षडंग का जो संबंध है वो किससे, चित्रकला से। आपको ये ध्यान रखना। क्वेश्चन अगर आए षडंग का संबंध किस कला से है, चित्रकला से, मूर्तिकला से, वास्तुकला से, तो आपको ध्यान रखना है षडंग का संबंध चित्रकला से है। षडंग का सिद्धांत जो है वो कामसूत्र ने लिया था, लिया गया था, ठीक है। तो अगर क्वेश्चन आए षडंग का सिद्धांत कहाँ से लिया गया, क्योंकि मैंने बताया कि कामसूत्र में 6 अंग बताए गए हैं, तो इस तरीके से षडंग का सिद्धांत कहाँ से लिया गया, वो कामसूत्र से लिया गया और उस बाद में जयमंगला ने उसको एक्सप्लेन किया है, ठीक है। तो षडंग का सिद्धांत कहाँ से लिया गया, तो कामसूत्र से लिया गया। और षडंग का लेखक कौन है, तो यशोधर पंडित है। तो षडंग का लेखक कौन है या जयमंगला का लेखक कौन है, तो यशोधर पंडित जी हैं।
फिर भारतीय चित्र जो है, भारतीय जो चित्र है, षडंग की सूत्राधार कौन है? अब पूछा जाए सूत्रधार कौन से है तो पंडित यशोधर है। तो जहाँ पर षडंग का नाम आ जाए तो वहाँ पर आपको यशोधर पंडित याद रखना है। लेकिन अगर कहा जाए षडंग का सिद्धांत किससे लिया गया है, मतलब किस बुक से लिया गया है, तो कामसूत्र से लिया गया है। ठीक है, मतलब उसकी जो है आइडिया किससे लिया गया, एक तरीके से कह सकते हो उसका आइडिया किससे लिया गया है, तो कामसूत्र से लिया गया है, जो किसकी है, वात्स्यायन की है। ठीक, और फिर बाद में एक पुस्तक लिखी थी षडंग के नाम से अवनीनाथ ठाकुर ने, जिसका नाम क्या था, भारतीय शिल्प के षडंग, जिसका नाम क्या था, भारतीय शिल्प के षडंग। तो आपको ये चीज़ भी ध्यान रखनी, जो कब लिखी गई थी, 1921 में लिखी गई थी। तो भारतीय शिल्प के षडंग किसकी पुस्तक है, तो ये हो जाएगी अवनींद्रनाथ ठाकुर की हो जाएगी। ठीक, तो कब लिखी गई थी, 1921 में ये प्रकाशित हुई थी। नेक्स्ट हमारा क्या है, नेक्स्ट हमारा है षडंग, यानी कि कौन कौन से अंग है। तो देखिए इसमें यहाँ पर मैंने लिख रखा है। तो देखिए सबसे पहले नंबर पे क्या आ जाएगा, रूप आ जाएगा। दूसरे नंबर पे क्या आ जाएगा, प्रमाण आ जाएगा। तीसरे नंबर पे क्या आएगा, भाव आएगा। ठीक है, तीसरे नंबर पे क्या आएगा, भाव। चौथे पे क्या आएगा, लावण्य। पांचवें पे क्या आएगा, सादृश्य। छठे पे क्या आएगा, वर्ण का भंग। ठीक है, तो रूप पहला, प्रमाण दूसरा, भाव तीसरा, नम लावण्य चौथा, सादृश्य पांचवा, वर्ण का छठा। आपको ये ध्यान रखना है, पहला, दूसरा, ठीक है, तीसरा, चौथा, ठीक, पांचवा और छठा। क्यों ध्यान रखना है, क्योंकि एग्जाम में पूछा जाता है कि भाव किस नंबर पे आता है, या वर्ण का भंग किस नंबर पे आता है, या प्रमाण किस नंबर पे आता है। तो इस तरीके से आपको ये श्लोक ही याद कर लेना है और आपको एग्जाम में चीज़ें याद आ जाएंगी। अगर आपसे पूछा जाए प्रमाण किस नंबर पे आता है, तो आपको बताना है आंसर दूसरे नंबर पर प्रमाण आता है। अगर आपसे पूछा जाए सादृश्य किस नंबर पे आता है, तो थर्ड नंबर पर, सॉरी फिफ्थ नंबर पर सादृश्य आता है। ठीक है, तो आपको लाइन से ये श्लोक याद कर लेना है। लाइन से क्या मतलब, ये श्लोक को याद कर लेना। रूप भेदा प्रमाणानि भाव लावण योजनम सादृश्य वर्ण का भंग इति चित्र षडंकम। ठीक है, इति चित्र षडंकम। ठीक है, तो इस तरीके से आपको ये श्लोक अच्छे से याद रखना है। फिर हम बात करेंगे रूप की। तो इसके अंतर्गत जो चीज़ें हैं वो पहले हम लोग नहीं, पहले हम देखते हैं रूप होता क्या है। देखिए रूप का मतलब क्या होता है कि किसी का आकार, किसी का रूप। जैसे कि मान लीजिए आप बना रहे हैं कि जैसे कि रूप का मतलब जो चीज़ जैसी है उसका वैसा ही रूप होना चाहिए। जो चीज़ जैसी, मान लीजिए आप किसी स्त्री का पुरुष बना रहे हैं, वो सॉरी स्त्री का चित्र बना रहे हैं, तो वो पुरुष जैसा ना लगे। ठीक है, अगर आप किसी स्त्री का चित्र बना रहे हैं तो वो पुरुष जैसा ना लगे। मतलब जैसे कि स्त्री की आईब्रो जो होती हैं, जो आईब्रोज होती हैं वो कैसी होती है, थोड़ी सी कटीली टाइप की होती है, उसकी आंखें भी अलग तरीके की होती हैं पुरुष की अपेक्षा। उसके जो जो उसकी कमर होती है, जो उसके हाथ पैर की बनावट होती है, उसकी उंगलियों की बनावट होती है, तो वो हर लिहाज से जो पुरुष से क्या है थोड़ा सा अलग होती है और पुरुष की जो बनावट होती है वो स्त्री से अलग होती है। ठीक है, तो अगर आप एक स्त्री का चित्र बना रहे हैं तो वो स्त्री जैसी ही लगे, अगर आप किसी पुरुष का चित्र बना रहे हैं तो वो पुरुष जैसा ही लगा। मतलब एग्जाम्पल है ये, मान लीजिए आप किसी राक्षस का चित्र बना रहे हैं तो वो राक्षस ही लगना चाहिए। कहने का मतलब आप बना रहे हैं पुरुष और बन जाए वो राक्षस तो फिर क्या है, गड़बड़ हो जाएगी। तो रूप का मतलब क्या है, जो चीज़ जैसी हो वो वैसी ही चीज़ दिखनी चाहिए, वैसी ही चीज़ लगनी चाहिए। मान लीजिए आप किसी कबूतर का चित्र बना रहे हैं तो वो कौवा ना लगे, ठीक है। तो इस तरीके से आपको मतलब कबूतर और कौवे में मतलब सिमिलरिटी है, लेकिन आपको इस तरीके से चित्र को बनाना है कि वो दोनों ही चीज़ अलग लगे, ठीक है। और एग्जाम्पल्स हम ले सकते हैं, जैसे कि आप महावीर स्वामी का चित्र बना रहे हैं तो महात्मा बुद्ध का चित्र ना लगे, क्योंकि महात्मा बुद्ध, महावीर स्वामी ये सब, ये भी महापुरुष हैं, वो भी महापुरुष थे, ठीक है। तो आप जिसको जैसे बना रहे हैं वो वैसे ही लगे। किसी महाबुद्ध, वो महात्मा बुद्ध का चित्र आपने बना के रखा है और आपसे कह दिए तो महावीर स्वामी का लग रहा है, तो फिर क्या हो जाएगी, गड़बड़ हो जाएगी। तो इसका मतलब जैसी चीज़ दिखती है वैसी ही चीज़ होनी चाहिए। अब देखिए रूप को भी अलग अलग लोगों ने अलग अलग तरीके से डिफाइन किया है, अलग अलग तरीके से बांटा है। तो मानसोल्लास जो किसकी बुक है, आ, सोमेश्वर की है, जिसमें पांच प्रकार के रूप बताए हैं, जिसमें पांच प्रकार के रूप बताए हैं। आपको ध्यान रखना, सोमेश्वर ने कितने प्रकार के रूप बताए हैं, पांच प्रकार के रूप बताए हैं, जो कौन कौन से हो जाएंगे, विद्ध हो जाएगा, ठीक है, नंबर एक पे विद्ध हो जाएगा, दो पे अविद्ध हो जाएगा, तीन पे भाव हो जाएगा, चौथे पे क्या हो जाएगा, रस हो जाएगा, पांचवें पे क्या हो जाएगा, धूलि। तो आपको ये सीक्वेंस नहीं याद करना है, बस आपको इतना याद रखना है कि सोमेश्वर ने पांच प्रकार के रूप बताए, विद्ध, अविद्ध, भाव, रस, धूलि, ठीक है, विद्ध, अविद्ध, भाव, रस, धूलि। तो आपको ये पांच प्रकार के चित्र याद रखने हैं सोमेश्वर के द्वारा। फिर मार्कंडे मुनि जी ने भी बताए हैं, तो उन्होंने विष्णु धर्मोत्तर पुराण इनकी बुक है, तो ये मार्कंडे मुनि की जो बुक है विष्णु धर्मोत्तर पुराण, तो इसको भी हम लोग लास्ट वीडियोस में डिस्कस कर चुके हैं। मानसोल्लास को भी डिस्कस कर चुके हैं, वात्स्यायन को भी, वो वात्स्यायन की जो काम सूत्र है उसको भी डिस्कस कर चुके हैं। यानी कि बहुत सी बुक्स हम लोगों ने लास्ट वीडियोज़ में पढ़ी हैं जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, यानी कि उसमें चित्रकला का जो जिक्र दिया हुआ है उसके लिए इंपॉर्टेंट है, तो आपको वो चीज़ें पढ़नी पड़ेंगी। तो इसमें मार्कंडे मुनि ने कितनी बुक बताई हैं, तो चार बुक बताई हैं, सॉरी बुक नहीं, चार प्रकार बताए हैं। तो मार्कंडे मुनि ने विष्णु धर्मोत्तर पुराण में चार प्रकार के रूप बताए हैं, ठीक है, चार प्रकार के रूप बताए हैं, ठीक है, रूप की बात हो रही ना कि बुक की। कौन कौन से रूप हो जाएंगे, सत्य रूप हो जाएगा, वैदिक रूप हो जाएगा, नागर रूप हो जाएगा, मिश्रित रूप। सत्य रूप तो सत्य का मतलब सत्य ही, वैदिक मतलब अलंकारित, जिसमें अलंकारित हो, मतलब रंग लगा हो, कलर लगे हो, तो वो वैदिक रूप हो जाते हैं। नागर रूप कौन से हो जाएंगे? जो शास्त्रीय नियमों पर आधारित होते हैं। नागर रूप कौन से होते हैं? जो शास्त्रीय नियमों पर आधारित होते हैं। जो शास्त्रीय नियमों पर आधारित होते हैं वो कौन से रूप, जो कौन से रूप में आता है? नागर रूप में आता है। मिश्रित का मतलब क्या होता है? मिला जुला, यानी कि जिसमें सारी चीज़ें आ जाएं, ठीक है। तो मिश्रित का मतलब होता है कि जिसमें सारी चीज़ें मिक्स हों, मिली जुली हों। तो सत्य वैदिक नागर मिश्रित, आपको मार्कंडेय मुनि का ज़्यादा याद रखना है। सत्य वैदिक नागर मिश्रित पूछ लिया जाता है, क्वेश्चन ये आ जाता है सोमेश्वर द्वारा कितने रूप है तो पांच, और मार्कंडेय मुनि द्वारा कितने रूप है तो चार। इस तरीके से क्वेश्चन कभी कभी पूछ लिया जाता है। नेक्स्ट हम देखेंगे महाभारत। तो महाभारत को भी लास्ट वीडियो में हम लोगों ने पढ़ा था, लास्ट वीडियो में महाभारत को भी पढ़ा था, रामायण को भी पढ़ा था, मतलब बारह बुक्स के बारे में हम लोगों ने पढ़ा था। बारह जो धार्मिक बुक थी या पुराण कह लीजिए या हिस्टोरिकल बुक थी, यानी उसमें सब मिली जुली बुक्स थी, यानी कुछ धार्मिक थी कुछ ऐतिहासिक थी। तो इस तरीके से बारह बुक्स के बारे में हम लोगों ने पढ़ा था, तो आप उसको देख लीजिएगा। तो महाभारत के अनुसार कितने प्रकार के रूप बताए गए हैं? सोलह रूप बताए गए हैं। महाभारत के हिसाब से सोलह रूप बताए गए हैं, ठीक है। अब हम बात करेंगे अवनींद्र नाथ ठाकुर की। तो देखिए अवनींद्र नाथ ठाकुर जो है चित्रकला के लिए, यानी कि अगर आप टीजीटी पीजीटी का एग्जाम देने जा रहे हैं, मतलब आर्ट का, तो आप अवनींद्र नाथ ठाकुर को तो आपने ज़रूर ही पढ़ा होगा। तो अवनींद्र नाथ ठाकुर ने रूप की स्टार्टिंग कहाँ से की है? आँखों से। यानी कि सबसे पहले हम किसी रूप को कहाँ से देखते हैं? आँखों से देखते हैं, अपने आईज से देखते हैं, अपने नयनों से देखते हैं, फिर वो चीज़ क्या है हमारी आत्मा तक के उतर जाती है। तो अवनींद्रनाथ ठाकुर के अनुसार पहले पहले रूप का आँखों से परिचय होता है, फिर वो धीरे धीरे आत्मा से परिचय होता है। यानी कि पहले किससे परिचय होता है? हमारी आंखों से होता है, फिर किससे परिचय होता है? हमारी आत्मा से होता है। तो इस तरीके से अवनींद्रनाथ ठाकुर को भी हम लोगों ने पढ़ लिया, मतलब उन्होंने रूप के बारे में जो कुछ भी कहा है उसको हम लोगों ने देख लिया, जितना इंपॉर्टेंट था एग्जाम के लिए वही चीज़ हम लोगों ने देखी। अब हम देखेंगे, देखिए कुछ एग्जाम्पल्स रूप के लिए हैं, जैसे कि अजंता में जो माता पुत्र का जो चित्र बना है, तो देखिए माता का चित्र और एक दाई का चित्र दोनों में फ़र्क होता है। दाई का मतलब क्या होता है? जो बच्चे को पालती है, ठीक है। एक माता की जो ममता होती है, एक दाई की जो ममता होती है, दोनों में क्या होता है? फ़र्क होता है। आप किसी माता का चित्र बनाइए, उसके चेहरे पे, उसके कपड़े, उसके बोल बैठने का तरीका वो अलग होता है। एक किसी आप दाई का चित्र बनाइए तो उसके कपड़े, उसके बोलने का तरीका, हालांकि बोलना तो उसमें नहीं दिखाया जाता है, लेकिन फिर भी इस तरीके से चीज़ें बनाई जाती हैं कि इस तरीके से चित्र बनाया जाता है तो वो लगता है बोलता ही है एक तरीके से। तो इसी तरीके से अब माता पुत्र का पुत्र का चित्र पुत्र पुत्र की तरह लगता है और माता माता की तरह लगती है कि माता को थोड़ा सा बड़ा, मतलब कहने का मतलब उसके आकार में थोड़ा अलग, मतलब अलग थोड़ा सा डिफरेंस होता है, पुत्र के आकार में थोड़ा अलग डिफरेंस होता है, ठीक है, दोनों के आकार में अलग चीज़ें पाई जाती हैं। तो इस तरीके से चित्रकार को पता ही ना हो माता के चित्र कैसे बनेगा, पुत्र का चित्र कैसे बनेगा, तो तो क्या है फिर चित्र का क्या हो जाएगा आप खुद समझ सकते हैं। फिर है कृष्ण लीला का चित्र, ठीक है, तो कृष्ण लीला का चित्र भी इंपॉर्टेंट है, मतलब आप चित्र के एग्जाम्पल्स ले सकते हैं, इसमें कोई ऐसी वो नहीं है, आपको देखना रूप कितने प्रकार के होते हैं। पद्म पाणी, तो ये क्या है आपका पानी है ना कि पानी, तो पद्म पाणी बोधिसत्व का चित्र, तो आपने देखा होगा अजंता की गुफा में पद्म पाणी का चित्र बना है जो गुफा नंबर एक में बना हुआ है। हम रूप को तीन प्रकार से देख सकते हैं। अब अगर प्रेजेंट टाइम की बात करें यानी कि मॉडर्न टाइम की बात करें, वर्तमान में की अगर हम बात करें तो हम रूप को कितने प्रकार से देख सकते हैं, तीन तरह से देख सकते हैं। तो सबसे पहले आंखों द्वारा देखते हैं, स्पर्श द्वारा देखते हैं यानी कि छू कर देखते हैं, फिर आत्मा के अनुभव द्वारा देखते हैं यानी कि उसको हम फील करते हैं। किसी भी चित्र को या तो हम आंखों से देखेंगे या तो हम उसको फील करके देखेंगे। जैसे कि किसी आप पत्थर को ले लीजिए तो आपने आंखें नहीं मतलब खोली, ठीक है, आपने देखा कि ये चिकना पत्थर है, ये थोड़ा खुरदरा पत्थर है, ये पेड़ चिकना वाला है, ये पेड़ खुरदरा वाला है, ठीक है, तो इस तरीके से रफ है कि बिल्कुल मतलब प्लेन है, ठीक है, तो स्लिपरी है या कि मुलायम है कि जो है हार्ड है, ठीक है, सॉफ्ट है कि हार्ड है, तो इस तरीके से आप स्पर्श करके भी रूप को समझ सकते हैं। तो आंखों द्वारा देखते हैं, स्पर्श द्वारा देखते हैं और आत्मा के अनुभव द्वारा देखते हैं। तो आज हम लोगों ने रूप के बारे में इतना पढ़ा। नेक्स्ट हमारा क्या है, प्रमाण। अब देखिए प्रमाण का मतलब ही क्या होता है, प्रमाण का मतलब होता है नापना तौलना। प्रमाण का मीनिंग क्या होता है, नापना तौलना। तो किसी चीज़ को अगर हम बना रहे हैं तो लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई तीनों का ज्ञान होना चाहिए। जैसे कि मान लीजिए आप शरीर बना रहे हैं तो चेहरे की लंबाई, ठीक है, हाथ की लंबाई, पैर की लंबाई, मतलब ये आप चेहरा चेहरा बना रहे, फेस बना रहे, पता चले आपने आंखें तो बहुत बड़ी बड़ी बना दी और नाक बिल्कुल ज़रा सी बना दी, तो क्या है चित्र जो है अच्छा नहीं लगेगा। तो एक एक चीज़ की नाप ज़रूर होनी चाहिए। हाँ, नाप का आप ये भी कर सकते हैं, जैसे कि आपको कोई चीज़ दूर की दिखानी तो आप उसको क्या बनाएंगे, छोटा बनाएंगे। जो अगर आपको कोई चीज़ दूर की दिखानी है तो आप उसको क्या छोटा बनाएंगे, ठीक है। अगर आपको कोई चीज़ पास की दिखानी है तो उसको क्या करेंगे, आप बड़ा बनाएंगे। तो दूर की चीज़ दिखाने के लिए आप उसको छोटा भी बनाएंगे, थोड़ा धुंधला भी रखेंगे, और पास की चीज़ दिखाने के लिए उसको थोड़ा सा बड़ा भी बनाएंगे और थोड़ा सा क्लीन भी रखेंगे, मतलब क्लियर भी होना चाहिए। तो इस तरीके से प्रमाण का भी हमें ध्यान रखना होता है, ठीक है। लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई इसी के अंतर्गत आ जाती है। किसी चित्र में लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई मतलब प्रमाण का बहुत ज़्यादा मतलब रोल होता है, ठीक है। मतलब आपको यही नहीं पता है कि कौन सी चीज़, मान लीजिए आपको पीछे कोई बैठा हुआ, आगे कोई बैठा हुआ, आपने दोनों को एक ही साइज़ में अगर बना दिया तो वो चित्र पता ही नहीं चलेगा कौन आगे है कौन पीछे है। तो इस तरीके से प्रमाण में लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई, ठीक है, मोटाई, ये सब चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं और ये चित्रकार चित्रकार को, आर्टिस्ट को इसका ज्ञान होना चाहिए।
अब देखेंगे प्रमाण के प्रकार कितने होते हैं। तो प्रमाण के भी कितने प्रकार के होते, कितने प्रकार होते हैं? चार प्रकार होते हैं। प्रमाण के भी चार प्रकार होते हैं। कौन कौन से हो जाएंगे? प्रत्यक्ष प्रमाण, अनुमान प्रमाण, उपमान प्रमाण और शब्द प्रमाण। ठीक है, प्रत्यक्ष प्रमाण याद रखिएगा, प्रत्यक्ष प्रमाण, अनुमान प्रमाण, उपमान प्रमाण और शब्द प्रमाण। तो आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है। नेक्स्ट हमारा स्लाइड क्या है, अब देखिए प्रमाण, देखिए आप किसी चीज़ को नापेंगे तो वो कोई, जैसे कि आपको किसी किसी चीज़ को छोटा बनाना है, बड़ा बनाना है, तो आप किसी चीज़ को नापने की कुछ इकाई तो होगी। तो देखिए एक इकाई का मतलब क्या होता है, एक ताल। मापने के लिए हम क्या है, इकाई का यूज़ करते हैं। तो एक इकाई का मीनिंग क्या होता है, एक ताल। चाहे आप एक ताल बोलिए, चाहे आप एक इकाई बोलिए, मतलब आर्ट में हम क्या बोलते हैं, ताल बोलते हैं। ठीक है, तो एक इकाई का मीनिंग क्या होता है, एक ताल होता है। ठीक, अब ये एक ताल किसके बराबर होता है, आर्ट में एक ताल किसके बराबर होता है, तो एक सिर, जो एक सिर की जो लंबाई होती है वो क्या होता है, एक ताल होता है। चाहे आप बारह अंगुल बोलिए, चाहे आप एक सिर बोलिए, तो एक ताल बराबर बारह अंगुल या एक सिर। ठीक है, एक ताल बराबर कितना होता है, बारह अंगुल या एक सिर होता है। ठीक है, क्वेश्चन एक बार पूछा भी गया था कि एक ताल बराबर क्या होता है, तो एक सिर या एक पैर, इस तरीके से ऑप्शंस दिए हुए थे, तो वहाँ पर आप ऑप्शन एक ये भी दिया था एक सिर, तो आपको वही आंसर लगाना था। ठीक है, तो एक ताल बराबर कितना होता है, तो एक सिर होता है। नेक्स्ट, ये जो सिर है ये भी हमारे कितने पार्ट्स में डिवाइड है, ये भी हमारे चार पार्ट में डिवाइड है। कितने पार्ट में डिवाइड है, चार पार्ट में डिवाइड है। केश यानी कि बाल, ठीक है, ललाट यानी कि माथा, केश क्या हो जाएगा, बाल हो जाएंगे, ललाट मीन्स फोरहेड, माथा हो जाएगा, नासिक मीन्स नोज, नाक हो जाएगी, होठ मीन्स लिप्स, यानी कि जो ये सिर होता है उसको भी क्या है, सिर जो होता है, जो हमारा हेड होता है, तो उसको भी क्या है, हम चार पार्ट में डिवाइड करते हैं, किसमें, केश, ललाट, नासिक और होठ। आगे देखते हैं क्या है, निम्नलिखित व्यक्ति को। अब देखिए इसमें क्या है, अलग अलग, यानी कि पहले क्या था कि अलग अलग जो जो इंसान होते थे, जो व्यक्ति होते थे, उनको अलग अलग ताल में डिवाइड किया गया था। तो अगर पूछा जाए वामन को यानी कुमार को या लड़के को कितने ताल में बनाते हैं, ठीक है, एक ताल आपको बता ही दिया, एक ताल बराबर एक सिर। तो वामन को कितने ताल में बनाते हैं, पांच ताल में बनाते हैं। वामन की इकाई क्या है, पांच ताल, ठीक है, वामन की इकाई क्या है, पांच ताल। साधारण आदमी को कितने ताल में बनाते हैं, आठ ताल में। साधारण आदमी को कितने ताल में बनाते थे, आठ ताल में बनाते थे। औरत को कितने, साढ़े सात, ये कितना है, साढ़े सात है, सात पॉइंट पाँच का मीनिंग साढ़े सात, ठीक है, याद रखिएगा साढ़े सात। उत्तम आदमी को कितने ताल में बनाते हैं, नौ ताल में, यानी कि जो आदमी उत्तम होता है, अच्छा होता है, तो उसको क्या बनाते थे, नौ ताल में बनाते थे। क्रूर आदमी को, जो भयानक आदमी, जो राक्षस टाइप के, जो मतलब ख़राब आदमी होता था, जैसे एक अच्छा आदमी होता है तो नौ ताल में, और जो ख़राब आदमी होता है उसको बारह ताल में बनाते थे। ठीक है, राक्षस को कितने ताल में दिखाया जाता है, सोलह ताल। ठीक है, राक्षस को कितने ताल में दिखाया जाता है, सोलह ताल में दिखाया जाता है। तो एक बार फिर से पढ़ लेते हैं इसको, फिर से एक बार रिकॉल कर लेते हैं कि वामन को, कुमार को पाँच ताल में, वामन को, कुमार को पाँच ताल में, ठीक है, साधारण आदमी को आठ ताल में, औरत को साढ़े सात ताल में, उत्तम आदमी को नौ ताल में, क्रूर आदमी को बारह ताल में और राक्षस को सोलह ताल में दिखाया जाता है। लेकिन भारतीय प्रमाण के अनुसार यानी कि प्रेजेंट टाइम में अगर हम बात करें तो मानव शरीर को कितने पार्ट में, कितने ताल में दिखाया जाता है? साढ़े सात ही ताल में दिखाया जाता है। इसमें पहले था औरत को साढ़े सात ताल में दिखाते थे, लेकिन अब जो है आदमी को यानी कि एक आदमी को मतलब जो जो साधारण इकाई है यानी एवरेज जो इकाई है वो कितनी? साढ़े सात ताल है। ठीक है, एवरेज इकाई मतलब किसी की लंबाई ज़्यादा भी हो सकती है, किसी की कम भी हो सकती है, लेकिन जो है भारतीय प्रमाण के अनुसार मानव शरीर कितने ताल का होता है? साढ़े सात ताल का होता है। ठीक है, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। नेक्स्ट हम चलते हैं भाव। अब हम बात करेंगे भाव की। तो भाव क्या होता है? देखिए, भाव के द्वारा भावनाओं की अभिव्यक्ति की जाती है, यानी कि भाव के ज़रिए ही, भाव के ज़रिए ही एक जो चित्रकार होता है अपनी बात को रखता है, रखता का मतलब अपनी बात को लोगों तक पहुंचाता है। देखिए, एक एग्जाम्पल हम ये भी ले सकते हैं, जब चित्रकार कभी खुश होता है तो खुश वाले जो है, खुशी वाले जो है भाव वाले चित्र बनाता है। जब एक चित्रकार दुखी होता है तो दुखी भाव वाले चित्र बनाता है, यानी कि उसके चित्र से हम समझ सकते हैं कि वो क्या दिखाना चाह रहा है, वो किस फीलिंग को बयान करना चाह रहा है। एक दूसरा एग्जाम्पल ले सकते हैं, जैसे कि एक कवि होता है, जब वो खुश होता है तो कविताएं कैसी अच्छी अच्छी लिखता है, और कभी उसको मान लीजिए प्यार में, प्रेम में धोखा मिल जाता है तो वो कैसी जो है कविताएं लिखता है, वो दुख भरी कविताएं लिखता है। तो इस तरीके से वो अपनी कला के ज़रिए, एक चित्रकार अपनी चित्र के ज़रिए, कवि अपने काव्य के ज़रिए अपनी फीलिंग्स को क्या करता है, बयान करता है। तो इस तरीके से भाव का होना चित्र में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, अब देखिए भाव के द्वारा ही रस की अभिव्यक्ति होती है, यानी कि जब देखिए जब किसी काव्य में किसी रस, किसी काव्य की बात अगर हो रही हो या किसी चित्र की बात हो रही हो तो उसमें रस का होना, रस का कह सकते हैं एक तरीके से क्या होता है, रस का मतलब आनंद, मज़ा। ठीक है, तो रस का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो भाव के द्वारा रस की भी अभिव्यक्ति की जाती है, भाव के द्वारा आनंद की, रस की, ठीक है, अभिव्यक्ति की जाती है, हैप्पीनेस की अभिव्यक्ति की जाती है, यानी चित्र को देखने में मज़े की अभिव्यक्ति की जाती है। तो इस तरीके से भाव जो है चित्र, भाव जो है एक चित्र में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल अदा करता है। अब हम बात करेंगे भाव के प्रकार। तो भाव के प्रकार कितने हैं, यानी कि 49 है। किसके हिसाब से? भरत मुनि के हिसाब से। तो भरत मुनि के अनुसार भावों की संख्या कितनी है? उनचास है, जिसमें आठ स्थायी भाव हैं, आठ स्थायी भाव हैं, तैंतीस संचारी भाव है और आठ सात्विक भाव हैं। ठीक है, तो भरत मुनि के अनुसार भावों की संख्या, भावों की संख्या कितनी है? 49 है, जिसमें आठ स्थायी भाव हैं, तैंतीस संचारी भाव है और आठ सात्विक भाव हैं। तो इस तरीके से भावों की संख्या को भी हम लोगों ने देख लिया। अब हम बात करेंगे लावण्य की। तो लावण्य किस नंबर पे आता है? चौथे नंबर पे। सादृश्य आ जाएगा पांचवें नंबर पे और वर्णिका भंग कितने नंबर पे आएगा? छठे नंबर पे। तो लावण्य के जरिए बाह्य सौंदर्य की अभिव्यक्ति की जाती है। लावण्य के जरिए बाह्य सौंदर्य की अभिव्यक्ति की जाती है। ये क्वेश्चन एक बार पूछा गया था, आंतरिक सौंदर्य की अभिव्यक्ति की जाती है या बाह्य सौंदर्य की अभिव्यक्ति की जाती है या दोनों सौंदर्य की अभिव्यक्ति की जाती है, यानी कि आंतरिक या बाह्य दोनों की की जाती है। तो इस तरीके क्वेश्चन आया था। तो आपको ध्यान रखना, लावण्य के जरिए बाह्य सौंदर्य यानी कि बाहरी सौंदर्य की अभिव्यक्ति की जाती है। देखिए एक चित्र में लावण्य का होना बहुत ज़रूरी है, जिस तरीके से रूप का होना ज़रूरी है, प्रमाण का होना ज़रूरी है, भाव का होना ज़रूरी है, उसी तरीके से लावण्य का होना भी बहुत ज़रूरी है। लावण्य का मतलब क्या होता है? मज़ा। मज़े का कहने का मतलब कह सकते हैं कि जैसे कि आप खाना बनाते हो, उसमें आप नमक डालना भूल जाए तो वो खाना क्या है, वो मज़ेदार खाना नहीं बनेगा, डिलीशियस खाना नहीं बनेगा। और लावण्य में भी ये ध्यान रखना है, किसी खाने में आप नमक बहुत ज़्यादा भी नहीं डाल सकते और बहुत कम भी नहीं डाल सकते। बहुत ज़्यादा डालेंगे तब भी दिक्कत और बहुत कम डालेंगे तब भी दिक्कत। तो किसी चित्र में भी लावण्य आपको उतना ही दिखाना है जितना आ, सही हो, जितना अच्छा हो, जितना चित्र पे सूट करे। तो इस तरीके से एक चित्र में बाह्य सौंदर्य की अभिव्यक्ति किसके ज़रिए की जाती है? लावण्य के ज़रिए की जाती है। नेक्स्ट हमारा क्या है? सादृश्य। नेक्स्ट हमारा क्या है? सादृश्य। सादृश्य का मतलब क्या होता है? जैसी जो चित्र दिख रही है, यानी कि जैसा जो रूप दिख रहा है, जो चीज़ जैसी है उसके ही समान होनी चाहिए। ठीक है, जो चीज़ जैसी है वो उसके ही समान होनी चाहिए, यानी कि हूबहू होनी चाहिए। मान लीजिए आप किसी चित्र को बना रहे हैं, पेड़ को बना रहे हैं, तो वो चित्र पेड़ के जैसा ही बनना चाहिए। किसी चीज़ को आप देख के, जैसे कि मान लीजिए आप बना रहे हैं, क्या कहते हैं, इंदिरा गांधी जी को बना रहे हैं, तो वो इंदिरा गांधी ही लगनी चाहिए। यानी कि सादृश्य का मतलब होता है हूबहू चीज़ को चित्रित करना, बिल्कुल सेम चीज़ को चित्रित करना। ठीक है, तो इस तरीके से सादृश्य का भी कोई ख़ास इसमें मतलब समझाने वाला नहीं है, तो आपको ध्यान रखना है, यानी कि बिल्कुल समान चीज़ों को, बिल्कुल उसी जैसी चीज़ को चित्रित करना ही सादृश्य कहलाता है। अब हम बात करेंगे वर्णिका भंग की। अब हम बात करेंगे वर्णिका भंग की। तो वर्णिका जो भंग है वो दो शब्दों से मिलके बना है, वर्णिका और प्लस भंग। वर्णिका का मीनिंग क्या होता है? विभिन्न रंगों का, और भंग का मीनिंग क्या होता है? सम्मिश्रण। ठीक है, वर्णिका का मीनिंग क्या होता है? विभिन्न रंगों का, जिसमें बहुत से रंग लगे हो, जिसमें विविधता हो। ठीक है, भंग का मतलब होता है सम्मिश्रण, यानी कि विभिन्न रंगों के सम्मिश्रण से जो चीज़ बनती है उसको हम क्या बोलते हैं? वर्णिका भंग। जैसे कि आप मान लीजिए कोई चित्र बनाते हैं, उसमें कोई पेड़ बनाते हैं, तो जहाँ पर आपको छाया दिखानी होती है वहाँ पर आप डार्क कलर का यूज़ करते हैं। जहाँ पर आपको लाइट दिखानी होती है, यहाँ पर प्रकाश दिखाना होता है, वहाँ पर लाइट कलर का यूज़ करते हैं। तो जहाँ पर आपको परछाई दिखानी होगी तो वहाँ पर जाहिर सी बात है डार्क कलर का यूज़ करेंगे। जहाँ पर आपको प्रकाश दिखाना होता है वहाँ पर लाइट कलर्स का यूज़ करते हैं। जहाँ पर आपको क्रूरता दिखानी होती है, जहाँ पर आपको बहुत ही राक्षसीपन दिखाना होता है तो वहाँ पर डार्क कलर का यूज़ करते हैं। जहाँ पर बहुत ही इनोसेंट भाव दिखाना होता है तो वहाँ पर हम लाइट कलर का यूज़ करते हैं। तो इस प्रकार एक चित्रकार के लिए वर्णिका भंग का भी ज्ञान होना बहुत ज़रूरी है। तो वर्णिका भंग भावों के अनुकूल रंग योजना की चित्र का निर्माण करना वर्णिका भंग कहलाता है। ठीक है, भावों के अनुकूल क्या मतलब, जैसे कि आप गुस्से में कोई चीज़ बनाते हैं तो वहाँ पर आप डार्क कलर का यूज़ करते हैं। जब आप कोई मतलब सॉफ्ट नेचर्ड की चीज़ बनाते हैं, मतलब कोई खुश है, तो वहाँ पर हम लाइट कलर का यूज़ करते हैं। तो इस तरीके से भावों के अनुकूल भी हम वर्ड का यूज़ करते हैं, कलर्स का यूज़ करते हैं। तो इस तरीके से आज हम लोगों ने छः अंग पढ़े। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें और वीडियो को शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें अगर आप इसी तरीके से और वीडियोस देखना चाहते हैं तो। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।